बिहार में भूमि सर्वे टलेगा, मंत्री दिलीप जायसवाल ने बुलाई समीक्षा बैठक। नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं khabar 10tak। बिहार में भूमि सर्वे का कार्य जारी है, जिससे रैयतों को कागजात की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। सरकार का मानना है कि ये सर्वे भूमि विवाद कम करेगा। राजस्व मंत्री दिलीप जायसवाल ने कहा है कि सर्वे चुनौतीपूर्ण है, लेकिन इससे भूमि में संबंधित विवाद खत्म होंगे। लेकिन अब इसको लेकर समीक्षा भी की जा रही है। बिहार में चल रहे जमीन सर्वे को लेकर बवाल मचा हुआ है। रैयतों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उन्हें अपनी जमीन के कागजात के लिए सरकारी दफ्तरों के चक्कर काट-, काटने पड़ रहे हैं। हालांकि सरकार का कहना है कि ये सर्वे जमीन विवादों को कम करने के लिए बहुत जरूरी है। एक वेब पोर्टल के मुताबिक इसी बीच आज यानी 19 सितंबर को इस पूरे मामले की समीक्षा की जा रही है। बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री दिलीप जायसवाल ने इस महत्वपूर्ण बैठक की अध्यक्षता की। इस दौरान उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिलाधिकारियों और सर्वे में लगे अधिकारियों से बात की। बैठक का मकसद सर्वे की प्रगति की समीक्षा करना और आने वाली समस्याओं का समाधान खोजना था। राजस्व मंत्री दिलीप जायसवाल ने 18 सितंबर को कहा था कि उन्हें रैयतों की समस्याओं की जानकारी है और उनके समाधान के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। उन्होंने ये भी स्पष्ट किया कि वंशावली को कार्यपालक पदाधिकारी से सत्यापित करने की कोई आवश्यकता नहीं है और खतियान को प्रमाणित करने की बात भी सरकार ने रद्द कर दी है। दिलीप जायसवाल ने इस सर्वे को एक महाचुनौती बताते हुए कहा कि यह बिहार की जमीन का डिजिटल भविष्य तय करेगा। उन्होंने कहा कि एक बार सर्वे पूरा हो जाने के बाद जमीन से जुड़े सारे विवाद खत्म हो जाएंगे। उन्होंने आगे बताया कि आईएएस अधिकारियों को गांवों में भेजकर जनता से गोपनीय तरीके से जानकारी इकट्ठा की गई है और रैयतों की 16 तरह की समस्याओं की पहचान की गई है, जिनका समाधान जल्द ही निकल जाएगा। मंत्री ने कहा, ये भी कहा कि बिहार की जनता को इस सर्वे की वजह से कोई परेशानी नहीं होगी और उनका मंत्रालय इसका हल निकालने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने कहा कि इस सर्वे से सिर्फ जमीन माफियाओं को दिक्कत है जो दूसरों की जमीन हड़प कर बैठे हैं। ये सर्वे खास तौर पर उन लोगों के लिए है, उन लोगों की परेशानी का सबब बन सकता है जो सरकारी जमीन पर कब्जा करके गैरकानूनी तरीके से अपना धंधा चला रहे हैं।
पटना में भी कई बड़े लोग खास महाल की जमीन पर कब्जा कर इमारतें बनाकर बैठे हैं। बिहार में ऐसी पचास हजार एकड़ से ज्यादा जमीन पर कब्जा है। इस पूरे मामले में खतियान एक अहम दस्तावेज है, जिसमें किसी भी व्यक्ति के नाम पर दर्ज जमीन की सारी जानकारी होती है। इसमें जमीन मालिक का नाम, उसके पिता का नाम, मौजा, थाना नंबर, अंचल, जिला, राज्य, प्लॉट नंबर, जमीन की सीमा, कब्जा और जमाबंदी नंबर जैसी महत्वपूर्ण जानकारियां दर्ज होती है। इसलिए जमीन को, जमीन के मालिकाना हक को साबित करने के लिए खतियान एक जरूरी दस्तावेज माना जाता है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल khabar 10tak को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। नमस्कार।